तो आज की वीडियो में मैं आप लोगों को बताने वाला हूँ rakesh jhunjhunwala जी की most profitable investment. Rakesh Jhunjhunwala ji market पे राज करते थे, फिलहाल वो इस दुनिया में नहीं है, बट उनकी स्टिल जो investment है, काफ़ी सारी investment ऐसी थी जिनमें उनको मल्टी बैगर हंड्रेड एक्स तक के रिटर्न्स या उससे भी ज़्यादा के रिटर्न्स हमको देखने को मिले हैं। तो आज हम वही डिस्कस करेंगे कि उनकी मोस्ट प्रॉफिटेबल investment कौन-कौन सी थी। सबसे पहले हम rakesh jhunjhunwala जी के बारे में जान लेते हैं। 1960 से 2022 तक उनका वर्चस्व हमको देखने को मिला और stock market में जब उन्होंने कदम रखा था तो उसके बाद शॉर्ट सेलिंग करके काफ़ी पैसा बनाया, बट बाद में वो भी investment में आ गए। और यही एक अच्छा तरीका है, अगर आपको अपने पैसे को मल्टीफोल्ड रिटर्न देखने हैं तो आपको investment में ज़रूर आना चाहिए। rakesh jhunjhunwala जी तो बिगेस्ट या मोस्ट इन्फ्लुएंशियल इन्वेस्टर देखने को मिलते हैं इंडियन stock market की हिस्ट्री में। अनफॉर्चुनेटली वो 14 अगस्त को पास अवे हो गए थे, बट स्टिल कुछ ऐसी investment हैं जो अभी भी बहुत प्रॉफिट उनको दे रही हैं और अब उनका जो अकाउंट है वो उनकी वाइफ मिसेज रेखा झुनझुनवाला जी संभालती हुई नजर आती हैं। तो कौन-कौन सी investment है उसकी तो हम बाद में बात करेंगे, बट पहले थोड़ा सा और जान लेते हैं। यहाँ पर rakesh jhunjhunwala जी को बिग बुल के नाम से भी इंडिया में एक बहुत बड़ी पॉपुलैरिटी मिली हुई है, क्योंकि यहाँ पर अगर हम देखें इंडिया में इतना पोटेंशियल था कोई उसको जज नहीं कर पाया। और rakesh jhunjhunwala जी या फिर राधा कृष्ण दमानी जी, विजय केडिया जी, ये बहुत पुराने टाइम के अच्छे बड़े दिग्गज इन्वेस्टर बने हैं, जिनमें एक मोतीलाल ओसवाल जी भी हैं, जो अगर आप देखोगे रामदेव अग्रवाल, तो मोतीलाल ओसवाल जो है उन्हीं की फर्म है, उन्होंने भी बहुत अच्छा पैसा बनाया। और आने वाले और भी बहुत सारे ऐसे लोग रहे हैं आने वाले समय में जो बाद में बहुत पैसा investment से बनाते हुए नजर आए। अगर हम फिलहाल बिग बुल rakesh jhunjhunwala जी की टोटल पोर्टफोलियो की बात करें तो लगभग बत्तीस हजार करोड़ से ज्यादा की वर्थ उनके पोर्टफोलियो की देखने को मिलती है। अब जानते हैं कि कौन से stocks ऐसे हैं जहां पर उन्होंने बहुत ज्यादा पैसा बनाया। सबसे पहले उनकी सबसे प्रॉफिटेबल अगर हम बात करें तो कोई investment रही वो थी टाइटन। टाइटन की 2003 में लगभग 6 करोड़ shares उन्होंने बाय किए थे तीन रुपए पर शेयर के हिसाब से। टाइटन क्योंकि अच्छा खासा एक्सपेंड कर रहा था ज्वेलरी के बिजनेस में और वो लगातार बाय करते चले गए। आज के समय पे अगर हम देखें तो लगभग 5% का स्टेक उनका देखने को मिलता है, जो लगभग 11,000 करोड़ की वैल्यूएशन रखता है। और रिसेंटली सितंबर के बाद का डेटा आया है जहां पर थोड़ी सी और investment जो है देखने को मिली है, जो उनकी वाइफ रेखा झुनझुनवाला जी ने की है, और वो भी टाइटन में ही, यानी टाइटन में अभी और स्टेक उनका बढ़ता हुआ नजर आया है। सेकंड अगर हम बात करें तो टाटा टी।
rakesh jhunjhunwala जी ने यहाँ पे बहुत बड़ा फर्स्ट बिग ट्रेड लिया था अपना और उन्होंने पाँच हज़ार क्वांटिटी तिरालीस रुपए में खरीदी थी लगभग उन्नीस सौ छियासी के समय पे। उनको विश्वास था कि ये बहुत अच्छा बेनिफिट देगी क्योंकि टी प्रोडक्शन जो है वो एक काफ़ी पॉपुलर होती जा रही थी उस समय पे। स्टॉक लगभग एक सौ रुपए तक चला गया था तीन महीने के अंदर अंदर। एंड फ़िलहाल अगर हम देखें तो बाईस सौ रुपए के आसपास जब वो पहुँचा तो उन्होंने यहाँ पर एग्जिट किया था। तो ये भी एक बहुत ज़्यादा प्रॉफिटेबल हम कह सकते हैं कि ट्रेड उनके लिए रहा था और बहुत पैसा उनको बना कर दिया। थर्ड अगर हम बात करें क्राइसिल क्राइसिल की एक स्टोरी भी है, अगर आप लोगों को स्टोरी नहीं पता तो मुझे कमेंट में बताना, मैं उसके लिए एक डेडिकेटेड वीडियो भी बना दूँगा। क्राइसिल में उनके साथ एक बहुत अच्छी चीज़ होते होते रह गई, वो भी उनकी माँ की वजह से। तो वो क्या है, वो मैं एक डेडिकेटेड वीडियो में आपको बता दूँगा। फ़िलहाल अगर हम बात करें तो क्राइसिल में उन्होंने एक्यूमुलेशन स्टार्ट किया था लगभग 2003 से 2005 के बीच में, और लगभग आठ परसेंट का स्टेक उनका देखने को मिलता था। उनको पता था कि इंडिया में फाइनेंशियली सेक्टर बहुत अच्छे से ग्रोथ कर रहे हैं तो इसलिए क्रेडिट रेटिंग एजेंसी भी काफ़ी अच्छा ग्रो करेगी। अगर करंट वैल्यूएशंस की बात करें तो 1300 करोड़ के आसपास स्टेक उनका फ़िलहाल क्राइसिल में देखने को मिलता है। फोर्थ अगर हम बात करें तो नज़ारा टेक। नज़ारा टेक एक गेमिंग, आपने देखा होगा रिसेंटली इकलौता ऐसे सेगमेंट का स्टॉक है, गेमिंग सेगमेंट का, जो इंडिया में लिस्टेड है। लगभग 10 परसेंट स्टेक नज़ारा में उनका 2017 में देखने को मिला था, जो एक प्राइवेट कंपनी थी, यानी स्टार्टअप था जब ही कंपनी में उन्होंने पैसा लगा दिया था। ये एक ऑनलाइन गेमिंग कंपनी है जो बहुत ही मैसिव पोटेंशियल के साथ ग्रो हो सकती है, बट रिसेंटली गवर्नमेंट ने बहुत सारे एक्शंस लिए हैं चाइनीज़ गेम के अगेंस्ट, जिस वजह से थोड़ा सा कहीं इसके लिए स्ट्रगलिंग देखने को मिल रही है। स्टॉक लगभग 2021 में 1100 तक चला गया था और वहाँ पर उन्होंने बहुत ही शानदार अपना एक प्रॉफिट जो है वो बना लिया था। नेक्स्ट अगर हम बात करें तो मेट्रो ब्रांड्स, rakesh jhunjhunwala ने मेट्रो ब्रांड्स में 2007 में ही पैसा लगा दिया था, क्योंकि इंडिया की फुटवेयर मार्केट जो है वो एंटर कर रही थी बहुत सारी ऐसी ग्रोथ की तरफ जहाँ बहुत ही बड़ा पोटेंशियल नजर आ रहा था। तो उन्होंने इस चीज को पहले ही देख लिया था और ऑलरेडी कंपनी जो है वो जो राइजिंग पर कैपिटा इनकम है उस पर भी फोकस कर रही थी, जिस वजह से मेट्रो ब्रांड को उन्होंने चुना और वहां पे अच्छा खासा investment किया। जब उन्होंने इनिशियली investment स्टार्ट किया था तो लगभग 14.4 परसेंट का स्टेक उनका देखने को मिलता था, जिसकी वैल्यूएशंस करीब 3300 करोड़ के आसपास देखने को मिलती हैं। अब यहाँ पर बहुत सारे stocks और भी हैं जो उनके पोर्टफोलियो में देखने को मिलते हैं, जिन्होंने बहुत पैसा बनाकर दिया है। उन stocks में से जितना पैसा उन्होंने बनाया है शायद ही आज तक किसी ने बनाया होगा, बट सारे stocks को कवर करना पॉसिबल नहीं है, वीडियो बहुत ज़्यादा लंबा हो जाएगा। तो यहाँ फिलहाल मैं इस वीडियो को यहीं एंड करता हूँ। रिसेंटली आपको पता होगा कि मोदी जी ने भी यहाँ पर कुछ वर्ड्स जो है वो rakesh jhunjhunwala जी के लिए लिखे थे, आप स्क्रीन पर देख सकते हो। कंपनी की अगर हम बात करें तो इनकी जो कंपनी है फिलहाल वो रेखा झुनझुनवाला जी संभाल रही हैं और वहीं कुछ चीज़ ऐसी जो हैं जो राधा कृष्ण दमानी जी को भी हैंडओवर की गई हैं, क्योंकि राधा कृष्ण दमानी जी थे वो कंपनी की अगर हम बात करें तो जो कंपनी है rakesh jhunjhunwala जी की, फिलहाल उनकी वाइफ संभालती हुई नजर आ रही है और उसमें से कुछ पार्ट ऐसा है जो राधा कृष्ण दमानी जी भी देख रहे हैं, क्योंकि राधा कृष्ण दमानी जी जो हैं वो rakesh jhunjhunwala जी के गुरु हैं। ये सभी को पता है कि rakesh jhunjhunwala जी अपना गुरु सिर्फ राधा कृष्ण दमानी जी को ही मानते थे। तो अभी रिसेंटली ही न्यूज़ आई थी जहां rakesh jhunjhunwala जी की वाइफ ने कुछ फंड्स या कुछ ऐसा पार्ट जो फिलहाल राधा कृष्ण दमानी जी के अंडरटेकिंग में रख दिया है, जहां पर वो सारी देखरेख राधा कृष्ण दमानी जी ही करने वाले हैं। बाकी यहाँ पर फिलहाल इस वीडियो को मैं एंड करता हूँ। उम्मीद करता हूँ जानकारी आपको अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना। मिलते हैं जल्दी नए टॉपिक में नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए tata bye bye and thank you for watching.